Welcome to GK GS with Manish sir. आज 1 फरवरी 2023 है और आज के जितने भी महत्वपूर्ण करंट अफेयर होंगे वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का महत्वपूर्ण करंट अफेयर। आज का पहला प्रश्न है, हाल ही में प्यूमा इंडिया के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो पूमा इंडिया के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं हरमनप्रीत कौर। कौन बने हैं? तो हरमनप्रीत कौर। अब महत्वपूर्ण ब्रांड एम्बेसडर है वो भी देखते हैं हम लोग। तो फिनो पेमेंट बैंक के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं पंकज त्रिपाठी, रियलमी के ब्रांड एम्बेसडर है केएल राहुल, गुड डॉट के ब्रांड एम्बेसडर है Neeraj Chopra, game twenty four into seven के ब्रांड एम्बेसडर ऋतिक रोशन है, gaming app A twenty three और थम्सअप के ब्रांड एम्बेसडर शाहरुख खान है, एडिडास के ब्रांड एम्बेसडर है टेनिस खिलाड़ी मनिका बत्रा। कौन है? तो टेनिस खिलाड़ी मनिका बत्रा एडिडास के ब्रांड एम्बेसडर है। डाबर रेड पेस्ट के ब्रांड एम्बेसडर है Amitabh Bachchan. Super food brand Pintola के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो सुनील छेत्री है पिंटोला के ब्रांड एम्बेसडर। साथियों सुनील छेत्री का संबंध किस खेल से है? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। मैक्स लाइफ ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया? तो रोहित शर्मा और रितिका सजदेह को बनाया। फायर वोल्ट के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो कियारा आडवाणी है। स्विट्जरलैंड टूरिज्म के फ्रेंडशिप ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो नीरज चोपड़ा है। और निक्षय मित्र के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो डॉक्टर दीपा मलिक है निक्षय मित्र के ब्रांड एम्बेसडर। साथियों अब अगला प्रश्न है आपका, हाल ही में गणतंत्र दिवस 2023 में किस राज्य की झांकी ने प्रथम पुरस्कार जीता है? तो उत्तराखंड राज्य की झांकी ने प्रथम पुरस्कार जीता है। अब उत्तराखंड ने जीता है तो देखो पुराणों में गढ़वाल का केदारनाथ और कुमायूं का मानसरगढ़ के रूप में इन्होंने वर्णन किया था अपनी झांकियों में। और साथ ही साथ उत्तराखंड के प्रसिद्ध Jim Corbett national park, Uttarakhand का राज्य पशु कस्तूरी मृग आदि को भी इसने अपनी झांकी में शामिल किया था, इसलिए यह प्रथम स्थान पर आया है। अब उत्तराखंड प्रथम स्थान पर आया है तो उत्तराखंड की राजधानी क्या है? देहरादून। गवर्नर कौन है? गुरमीत सिंह। मुख्यमंत्री कौन है? पुष्कर सिंह धामी। राज्यसभा कितना है? 3। लोकसभा कितना है? 5। Jim Corbett national park Uttarakhand में है और यह भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान है। इसका पुराना नाम क्या था? तो हैली नेशनल पार्क इसका पुराना नाम था। और इसकी स्थापना कब हुई? तो 1936 में इसकी स्थापना की गई थी। और इस राष्ट्रीय उद्यान के बीचों बीच से राम गंगा नदी निकलती है और इस जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क का नया नाम कर दिया गया है रामगंगा नेशनल पार्क। साथियों रामगंगा नदी, रामगंगा नदी जो निकलती है आपकी है वो उत्तराखंड के नैनीताल झील से निकलती है। कहाँ से निकलती है? तो उत्तराखंड के नैनीताल झील से रामगंगा रिवर निकलती है और उत्तर प्रदेश के कन्नौज में गंगा रिवर के में जाकर के मिल जाती है। कहाँ पर? तो उत्तर प्रदेश के कन्नौज में गंगा रिवर में जाकर के मिल जाती है। कन्नौज, यहाँ से आपने प्रश्न सीखा, कन्नौज गंगा रिवर के किनारे है और कन्नौज को बोलते हैं खुशबुओं का शहर। नंदा देवी नेशनल पार्क कहाँ है? तो ये नंदा देवी नेशनल पार्क जो आपका है यह है उत्तराखंड में। फूलों की घाटी नेशनल पार्क उत्तराखंड में है। राजाजी नेशनल पार्क उत्तराखंड में है। टिहरी बांध भागीरथी नदी पर स्थित है और यह उत्तराखंड में है। मुख्यमंत्री ने समर्थन ई गवर्नेंस पोर्टल लॉन्च किया। भूकंप अलर्ट जारी करने वाला भारत का पहला राज्य उत्तराखंड बना है। उत्तराखंड में सूर्यधार झील जो आपका है यह उत्तराखंड की राजधानी देहरादून में है। नई शिक्षा नीति को प्री प्राइमरी स्तर पर लागू करने वाला देश का पहला राज्य उत्तराखंड बना है। पहली बार दुर्लभ मांसाहारी पौधे की प्रजाति मिली है उत्तराखंड में। लखपति दीदी मेले का शुभारंभ उत्तराखंड ने किया। किसने किया? तो उत्तराखंड ने किया। Best adventure tourism destination award 2022 किसने जीता? तो उत्तराखंड ने जीता best adventure tourism destination award साथियों। अब अगला प्रश्न है आपका, हाल ही में किस राज्य सरकार ने लाडली बहना योजना की शुरुआत की है? ये लाडली बहना योजना है क्या? तो इसमें गरीब महिलाओं को 1000 प्रति माह दिए जाएंगे, अर्थात सालाना 12000 दिया जाएगा। और ये शुरू किया गया है मध्य प्रदेश में लाडली बहना योजना। क्या? तो लाडली बहना योजना अब मध्य प्रदेश में शुरू किया गया है साथियों। तो मध्य प्रदेश की राजधानी क्या है? भोपाल। मध्य प्रदेश के गवर्नर कौन है? मंगू भाई छगन भाई पटेल। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? शिवराज सिंह चौहान है। मध्य प्रदेश में राज्यसभा 11 है और लोकसभा 29 है। ओंकारेश्वर राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में है। डायनासोर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो मध्य प्रदेश में है डायनासोर राष्ट्रीय उद्यान। कूनो नेशनल पार्क कहाँ है? तो मध्य प्रदेश में है कूनो नेशनल पार्क। साथियों साथियों मध्य प्रदेश में सर्वाधिक नेशनल पार्क है। 2023 में के सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस का आयोजन मध्य प्रदेश के इंदौर में हुआ। देवी अहिल्याबाई होलकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ है? तो इंदौर में है। राजा राजा भोज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ है? तो राजा भोज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है भोपाल में। कहाँ पर है? तो राजा भोज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो है आपका ये भोपाल में है, राजा भोज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। एशिया का सबसे बड़ा बायो सीएनजी प्लांट की शुरुआत कहाँ हुई? तो इंदौर में हुई एशिया का सबसे बड़ा बायो सीएनजी प्लांट की शुरुआत। साथियों डिजिटल एड्रेस के साथ कौन सा शहर देश का पहला स्मार्ट सिटी बना है? तो इंदौर बना है देश का पहला स्मार्ट सिटी। मध्य प्रदेश का स्कूल अब सप्ताह में एक बार बैगलेस होगा। किस राज्य का स्कूल? तो मध्य प्रदेश का स्कूल अब सप्ताह में एक बार बैगलेस होगा। पहली बार अपनी वार्षिक वित्तीय बजट हिस्से के रूप में बाल बजट किसने पेश किया है? तो मध्य प्रदेश ने शुरू किया है। मध्य प्रदेश में बालिकाओं के लिए पंख अभियान की शुरुआत हुई और युवाओं के लिए लॉन्च पैड अभियान की शुरुआत हुई। मध्य प्रदेश की पुलिस ने मध्य प्रदेश की पुलिस को पुलिसकर्मी पुरस्कार देने की घोषणा की गई है। दीदी वाहन सेवा की शुरुआत गर्भवती महिलाओं के लिए मध्य प्रदेश ने शुरू किया। खेलो इंडिया गेम्स 2023 का आयोजन कहाँ होगा? तो मध्य प्रदेश में होगा। आवासीय भू आधिकारिक योजना की शुरुआत मध्य प्रदेश में की गई। और जल विजन 2047 का पहला अखिल भारतीय राज्य मंत्रियों का सम्मेलन कहाँ हुआ? तो ये भी साथियों आपका मध्य प्रदेश में हुआ। साथियों कहाँ हुआ? तो मध्य प्रदेश में हुआ। साथियों मध्य प्रदेश के पड़ोसी में है छत्तीसगढ़। तो छत्तीसगढ़ के बारे में आप जो भी जानते हो इसकी जानकारी देनी है आपको कमेंट बॉक्स में। तो आज का टॉपिक आपका है छत्तीसगढ़। साथियों अगला प्रश्न है आपका, हाल ही में चेक गणराज्य के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो चेक गणराज्य के राष्ट्रपति बने हैं पेट्र पावेल जो बने हैं, ये चेक गणराज्य के राष्ट्रपति बने हैं साथियों। साथियों चेक गणराज्य की राजधानी क्या है? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। अब कुछ नए राष्ट्रपति और भी बने थे आपको, तो गुस्तावे पेट्रो ये कोलंबिया के राष्ट्रपति बने, जोस रामोस होर्टा पूर्वी तिमोर के नए राष्ट्रपति बने, एंथनी एल्बनीज ऑस्ट्रेलिया के नए प्रधानमंत्री बने, एलिजाबेथ बोर्न फ्रांस की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी, मार्कस जूनियर फिलीपींस के राष्ट्रपति बने, Sheikh Mohammed Sabah Al Salem Kuwait के नए प्रधानमंत्री बने हैं, लूला डा सिल्वा किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? तो ब्राजील के नए राष्ट्रपति बने हैं लूला डा सिल्वा। मेटे फ्रेडरिक्सन ये नए प्रधानमंत्री बने हैं डेनमार्क के। सुबितिनी राबुका ये फिजी के नए प्रधानमंत्री बने हैं, सुबितिनी रावा राबुका। अब अगला प्रश्न है आपका, राष्ट्रीय खनिज विकास निगम ने हाल ही में किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर घोषित किया है? तो निखत जरीन को राष्ट्रीय खनिज विकास निगम ने अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। राष्ट्रीय खनिज विकास निगम का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो हैदराबाद में है और इसकी स्थापना हुई थी 1958 में। साथियों हैदराबाद किस नदी के किनारे है? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। अब कुछ और भी ब्रांड एम्बेसडर है, फिनो पेमेंट बैंक के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो पंकज त्रिपाठी है फिनो पेमेंट बैंक के ब्रांड एम्बेसडर। रियलमी के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो के एल राहुल है रियलमी के ब्रांड एम्बेसडर। कौन है? तो रियलमी के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं के एल राहुल। गुड डॉट के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो नीरज चोपड़ा है। और आरबीआई के बैंकिंग धोखाधड़ी अभियान के ब्रांड एम्बेसडर जो हैं आपके, वो भी नीरज चोपड़ा है। और नीरज चोपड़ा स्टेडियम कहां पर है? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको कि नीरज चोपड़ा स्टेडियम कहां है। गेम 24 इंटू सेवन के ब्रांड एम्बेसडर बने Hrithik Roshan. Gaming app A twenty three के और थम्सअप के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो शाहरुख खान है। गेमिंग ऐप ए ट्वेंटी थ्री और थम्सअप के ब्रांड एम्बेसडर। एडिडास के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो टेनिस खिलाड़ी मनिका बत्रा। डाबर रेड पेस्ट के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? अमिताभ बच्चन है। सुपर फूड ब्रांड पिंटोला के ब्रांड एम्बेसडर सुनील छेत्री है। मैक्स लाइफ ने अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया है? तो रोहित शर्मा और रितिका सजदेह को बनाया है। फायर वोल्ट के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? कियारा आडवाणी है। स्विट्जरलैंड टूरिज्म के फ्रेंडशिप ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो नीरज चोपड़ा है। निक्षय मित्र के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो नीरज चोपड़ा है निक्षय मित्र के ब्रांड एम्बेसडर साथियों। और मैंने अभी जस्ट बताया आपको कि हरमनप्रीत कौर किसकी ब्रांड एम्बेसडर बनी है? तो प्यूमा इंडिया की ब्रांड एम्बेसडर जो बनी है वो हरमनप्रीत कौर बनी है साथियों। अब अगला प्रश्न है आपका, आईएमएफ की वर्ल्ड इकोनॉमी आउटलुक रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2023 में भारत की विकास दर क्या है? तो वर्ष 2023 में भारत की विकास दर है 6.1 साथियों। यहां से एक और प्रश्न बनता है कि वर्ल्ड इकोनॉमी आउटलुक रिपोर्ट जारी कौन करता है? तो आईएमएफ जारी करता है। और इस बार का जो है वो कितना है? तो 6.1% है विकास दर साथियों। तो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड आईएमएफ, इसका हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन में और इसके मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है? तो क्रिस्टलिना जॉर्जियोवा जो है वो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के डायरेक्टर जनरल है। और आईएमएफ की स्थापना कब हुई? तो दिसंबर 1945 में आईएमएफ की स्थापना हुई साथियों।
अब अगला प्रश्न है आपका, भारतीय वायुसेना के नए उप प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो अमरप्रीत सिंह को भारतीय वायुसेना के नए उप प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है। अब भारतीय वायुसेना अर्थात इंडियन एयरफोर्स, तो इंडियन एयरफोर्स का हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में और इसकी इस, ये जो अपना डे मनाता है वो मनाता है 8 अक्टूबर को। Chief of the air staff कौन है? तो general sorry chief of the air staff कौन है? तो एयर चीफ मार्शल है विवेक राम चौधरी। और आर्मी डे कब मनाया जाता है? तो 15 जनवरी को मनाया जाता है। और chief of the army staff है general Manoj Pande. Navy day मनाया जाता है 4 दिसंबर को। और chief of the naval staff कौन है? तो एडमिरल आर हरि कुमार है chief of the naval staff साथियों। अब अगला प्रश्न है आपका, हाल ही में संसद का बजट सत्र कब शुरू हुआ है? तो 31 जनवरी को संसद का बजट सत्र शुरू हुआ है साथियों। अब देखो, केंद्रीय बजट 1 फरवरी 2023 को पेश किया जाएगा। बजट सत्र 6 अप्रैल 2023 तक चलेगा और छियासठ दिनों में यह 27 बैठक होगी बजट की साथियों। केंद्रीय बजट को वार्षिक वित्त विवरण के रूप में भी जाना जाता है और वित्तीय वर्ष 1 अप्रैल से 31 मार्च तक चलता है वित्तीय वर्ष। यह केंद्रीय वित्त मंत्री द्वारा संसद के समक्ष प्रस्तुत होता है। बजट शब्द का अर्थ क्या है? तो चमड़े का थैला है बजट शब्द का अर्थ क्या है? तो बजट शब्द का अर्थ है चमड़े का थैला। सर्वप्रथम बजट शब्द का प्रयोग फ्रांस में आया, फ्रांस में आय और व्यय के रूप में 1803 में किया गया था बजट शब्द का इस्तेमाल साथियों। बजट जो आरंभ हुआ था आपका वो इंग्लैंड में बजट का आरंभ माना जाता है। भारत में बजट पद्धति के संस्थापक एवं जन्मदाता जेम्स विल्सन को माना जाता है। और बजट किस सूची का विषय है? तो बजट है समवर्ती सूची का विषय। साथियों, संघ सूची, समवर्ती सूची और राज्य सूची, इसका वर्णन भारतीय संविधान के किस अनुसूची में है? और अनुसूची जो साथियों आपके हैं, अनुसूची 1 में क्या है, अनुसूची 2 में क्या है, अनुसूची 3 में क्या है, अनुसूची 4 में क्या है और अनुसूची 5 में क्या है, 6 में क्या है और 7 में क्या है, इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको साथियों। सबसे पहले बजट लोकसभा में पेश होता है, फिर बजट राज्यसभा में पेश होता है। स्वतंत्र भारत का पहला बजट 26 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को पहले वित्त मंत्री आर के शनमुखम शेट्टी के द्वारा पेश किया गया था। तो साथियों, स्वतंत्र भारत का पहला बजट कब पेश किया गया? 26 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को पेश किया गया। और किसके द्वारा पेश किया गया? शनमुखम शेट्टी के द्वारा शुरू किया पेश किया गया था। और प्रथम वित्त मंत्री जो थे वो कौन थे? तो आर के शनमुखम शेट्टी थे। जॉन मथाई ने वर्ष 1950 में गणतंत्र भारत का पहला बजट पेश किया था। तो जॉन मथाई ने गणतंत्र भारत का पहला बजट कब पेश किया? तो 1950 में किया। और भारत में सर्वाधिक बार बजट पेश करने का श्रेय जाता है मोरारजी देसाई को। और मोरारजी देसाई ने कुल 10 बार बजट पेश किया साथियों। कितने बार? तो 10 बार साथियों।
साथियों, वर्तमान में वित्त मंत्री कौन है? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। कल मैंने आपसे क्वेश्चन पूछे थे, आप किसी के तीन क्वेश्चन पूछा था कि राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस का आयोजन कहाँ हुआ है? अहमदाबाद में हुआ है। किस राज्य ने प्रवासियों का पहला सर्वेक्षण शुरू किया? झारखंड ने शुरू किया है। लाला लाजपत राय की जयंती कब मनाई गई? उनतीस जनवरी को मनाई गई लाला लाजपत राय की जयंती साथियों। सॉरी सॉरी अट्ठाईस जनवरी को मनाई गई, सॉरी साथियों, अट्ठाईस जनवरी को लाला लाजपत राय की जयंती मनाई गई। पांचवा खेलो इंडिया यूथ गेम किस राज्य में शुरू होगा? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। राष्ट्रपति भवन स्थित मुगल गार्डन का नया नाम क्या कर दिया गया है? इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। और अंडर 19 महिला क्रिकेट टीम ने फाइनल में किस टीम ने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीता है और उप विजेता कौन था? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको साथियों। तो ये था आज का आपका महत्वपूर्ण करंट अफेयर। जानकारी अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।